Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो students, class 11th Hornbill book poem number 1 है a photograph. इसके हम value based question and answer को कवर कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट हम अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है हमारे पास, both wry with the laboured ease of loss, कि दोनों की दोनों जो है बहुत ही ज़्यादा चिंतित है क्योंकि दोनों ने ही कुछ ऐसा खोया कि जिसको भुला पाना बहुत ज़्यादा कठिन है और जिसकी भरपाई आसान नहीं है। The poetess is missing her mother. अब जो पोइटस हैं शर्ली टॉलसन, उन्होंने अपनी माँ को खो दिया। What is the role of the mother in forming the personality of a child. एक माँ का एक बच्चे के व्यक्तित्व के विकास करने में क्या रोल होता है, वो क्या रोल प्ले करती है, आप इसके बारे में बताइए। तो आंसर है mother plays an important role in developing the personality of the child. कि एक जो माँ होती है वो एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है अपने बच्चे के व्यक्तित्व का विकास करने के लिए। Mother is the first teacher of the child. जो माँ होती है वो पहली टीचर होती है बच्चे की। And the child learns the moral values from mother. और जो बच्चा है वो मॉरल वैल्यूज, जो नैतिक संस्कार होते हैं, वो अपनी माँ से ही सीखता है। Mother teaches child the art of living in the world. जो माँ है वो बच्चे को ज़िंदगी में, इस दुनिया में जीने की कला को सिखाती है। Mother tells the difference between right and wrong. और उसके साथ साथ माँ उसे सही और गलत में अंतर करना भी सिखाती है। Mother is such a teacher and a protector who protects child from all evil. अब जो माँ है वो एक साथ गुरु है और उसके साथ साथ एक रक्षक भी होती है अपने बच्चे की, और वो बच्चे को सभी बुराइयों से बचाने का काम करती है। And teaches how to live in the world. और उसके साथ साथ वो बच्चे को ये सिखाती है कि उसे इस दुनिया में किस तरीके से जीना है। A mother's role in shaping the personality of a child of paramount importance. एक बच्चे की पर्सनैलिटी को डेवलप करने में जो माँ का जो होता है वो सर्वोपरि हाथ होता है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो अगर कोई रोल होता है किसी बच्चे के व्यक्तित्व का विकास करने में तो वो उसकी माँ का ही होता है। The child watches mother intently and learns about the world. अब जो माँ है वो अपने बच्चे को बहुत ही गौर से देखता है और वो दुनिया के बारे में सीखता है। And learn how to react to it at the initial stages. और उसके साथ साथ वो ये सीखता है कि उसे अपनी ज़िंदगी के अनेक स्टेज पर आकर किस तरीके से रिएक्ट करना है, किस तरीके से व्यवहार करना है। The things taught by the mother make the child creative and emotionally strong. और जो चीज़ें वो अपनी माँ से सीखता है तो उससे वो भावनात्मक रूप से और रचनात्मक रूप से बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, मजबूत इंसान बनता है। Child learn to love others. Child क्या सीखता है? वो दूसरों को प्यार करना सीखता है। Learns to be kind to others, इसके साथ साथ दूसरों के प्रति दयालु होना सीखता है। And provide sympathy to others, और उसके साथ साथ वो दूसरों के साथ सहानुभूति के साथ पेश आना सीखता है। तो इस तरीके से जो माँ है वो बच्चे को भावनात्मक रूप से और रचनात्मक रूप से दोनों ही रूप से एक स्ट्रॉन्ग इंसान बनाने का काम करती है। When a mother nurture her child, जब माँ अपने बच्चे का लालन पोषण करती है, child not only builds an emotional bond with mother. अब जो बच्चा है वो एक अपनी माँ के साथ ही अपना भावनात्मक रूप से संबंध नहीं बनाता, but also connect with other people in the society, बल्कि वो सोसाइटी में दूसरे लोगों के साथ भी जुड़ना चाहता है और दूसरे लोगों से भी बॉन्ड बनाना वो शुरू करता है, उनसे कनेक्ट होना शुरू करता है। Children and adults both want a sense of independence and autonomy. और जो बच्चे होते हैं और जो वयस्क होते हैं वो पूरी तरह से स्वतंत्र रहना चाहते हैं और उसके साथ साथ वो अपने अधिकारों के साथ रहना चाहते हैं कि उनकी आज़ादी में किसी तरीके का कोई खलल ना पड़े, वो अपनी मन मर्जी के मालिक हों। The mother teaches the child to choose the right one from many options. और जो माँ है वो बच्चे को ये सिखाती है कि अगर उसके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं तो वो उसमें से सही ऑप्शंस को अपने लिए कैसे चुनेगा। This makes the child feel confidence. और यही चीज़ जो होती है वो बच्चे को कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास से भरा हुआ महसूस कराती है। माँ जो होती है अनेक विकल्प बच्चों के सामने रखती है और उसको उन विकल्पों से, उन ऑप्शंस में से सही ऑप्शंस को चुनने का रास्ता या तरीका बताती है। The mother's thoughts nourish a child mind and soul. और जो माँ होती है वो बच्चे के माइंड को और उसकी आत्मा को भी नरिश करती है। She is a child's first teacher. और वो बच्चे की पहली टीचर होती है। She tries to imbibe such values that may help a child life long. और वो ऐसी वैल्यूज़ को इम्बाइब करने की कोशिश करती है कि जिससे बच्चे की जो लाइफ लॉन्ग होती है हेल्प होती है। जो वैल्यूज़ वो अपनी माँ से सीखता है वो वैल्यूज़ उसके पूरी लाइफ काम में आती है। तो इस तरीके से एक बच्चे के लालन पोषण में माँ का बहुत बड़ा हाथ होता है। तो स्टूडेंट, उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.